तो दोस्तो आज की वीडियो होने वाली अपनी DTC मशीन से देख सकते हो यहाँ पर आपको मिलने वाली है पेपर पेट मशीन जो की हाँ पर सीधा मैनुफेक्चर के पास आ चुका हूँ मैं जैसे कि देख पार हो कुछ इस तरीके की मशीन है यहाँ पर रखी हुई है तो यह स मशीन मेरी मैनुफेक्चिंग खुद की है और मुझे कम से कम 22-23 साल हो गई है इस काम को करते हुए अच्छा पहले तो हमारे पपा करते थे ठीक है और फिर 18 साल से मैं समाल रहा में इस चीज़ को किस किस तरीके की मशीन आपने बाद पर प्रवाइड उने माली है पेपर प प्रवलों में तो हम आपके सेवा के लिए तो इनका एडर्स भी पीछे देख सकते हो आप लिखा हुआ अपय प्रवलों मा लिग्ए got drive को क्टक कर सकते हो पो इनगा पुए जिए बता हो कितने साल से काम कर 500 आप 18 साल से एठार साल से जी तो मतलब सारी मैंफेक्चिर किंग कि होने वाली है यहां जी सर मैनुफेट्चेंग हमारी खुद की है अच्छा तो किस किस तरीके से आपने पास पेपर प्लेट रेडी होती है डोना पट्टल होगे राथ हाली जो भी आइटम रखे हैं जी सारे आइटम एक ही मशीन के अंदर आप कोई भी आइटम मना सकते हो आपको पासे खरीटते है जैसे कोई भी इन में से तो यह इस तरीके की मतलब काफी सारी वेराइटी एक ही मशीन के अंदर हम निकाल सकते हैं ना आप कोई साभी आइटम कोई भी डाई चैंज कर सकते हो अच्छा तो बताए इसे क्या कहते है इसे दौना बोलते है छह इंच चटनी काणि है साथ फ्लेट अर ये नीओ इन्ची ये आपा आथ इंची प्लेटर बेंस चाह टोस्यार प्लेटिय आपऊ का इंची अग कर तो ये लिए ये प्लेट टांद but अल्हिए तो गंत ये वर याथ यंची आप ये उड़ेंट इस चाहोगे बैसा मिलेगा अच्छा ठीक है वो इसकी बात बात करें तो इस तरीके की यह भी सबसे पहले मशीन की बारे हम बताते हैं कि एक मशीन आप से कि अच्छा पर बात करो नॉर्मल जैसे मेरा बजट है 25,000 का तो उसमें मुझे अच्छी प्रॉइड हो जाएगी बहुत अच्छी हो जाएगी अच्छा मदलब अगर सपोज मैं आपसे एक मशीन लेता हूँ इदर आज़े इस तरीके मशीन लेता हूँ मैं आपसे तो मैं कित कर लो लेकिन महीने कर कितना कमा सकते हो कम से कम सर मशीन आप आठ गंटे चलाओगे जी तो यह आपके 12,000 पीस तयार कर देगी 12,000 पीस जी और आप सिंगल डाई मशीन है हाइड्रॉलिक मशीन है और इसमें आपके पीछे दो रॉन लगेंगे अच्छा एक साथ दो दो पीस बन-बन के गिरते रहेंगे अच्छा और एक दिन में आपका ज्यादा नहीं तो 800-900 रुपे पिरती दिन के इंकम होगी आपको अच्छा हां जी और यह डबल डाई है अच्छा एंगल बोडी में बनी होई है इसमें भी आप 3 इंस से 14 इंस तो कोई भी डाई चेंज कर सकते एक साथ दो चीज निखलेंगे जी दो चीज बनेंगी चाहे 10 इंच की डाई लगाओ 12 इंच की लगाओ कोई इसी भी डाई लगा सकते हो एनी टाम बडिया और इससे आगे चलते है दो यह डबल डाई हाइड्रोलिक डबल सलंडर में है यह भी आपकी मशीन जो अभी सिंग पैनल का आएगा इस पैनल के अंदर तीन तरीके से मशीन को अपरेट कर लिया जाता है अच्छा मैनूल भी चला सकते हो सेमी ओटोमेटिक भी और फुल ओटोमेटिक भी अगर आपको कोई मशीन सस्ती दे रहा है ना यह मशीन तो वो पैनल रख खा है यह आपको पांच हज रुपे सस्ती में मिलेगी अच्छा पैनल चेंज कर देंगे तो पांच हजा रुपे कम भी हो जाएगा यह डिजिटल पैवल है और उसमें केवल एक बार फुल ओटोमेटिक ही चलेगी उसमें आप सेमी ओटोमेटिक नहीं चला सकते मैनूल नहीं चला सकते इसके अंदर आ चाहू कटर लगा के सरकल कटिंग भी हो जाएगी कैसे अपनेट हो जाकती है यह बात करते इस तरीके से प्लेट्स वगेरा यह पेपर सब्सक्राइब कहां से मिलेंगे यह हमारे पास भी मिलेंगे और आपका जब भी नियर वाइस रो मेटेरियल वाला होगा आपको डारेक अब को चीए आपको पिच्छ मिल जाएगी वीडियो मिल जाएगी वीडियो कॉलिंगी फैसिलिटी भी मिलेंगी और यहां पर आना चाहतो हो तो यहां पर आसकते हो देख सकते हो शिव मंदिर वाली गली है नियर बादरपूर मेट्रो सेशन शादरा दिली ठीक है इस तरी तु इंबन मशीन है आप इसमें दोना प्लेट थाली वगएरा कुछ भी बनाईए सबसे पहले तो यह स्टार्टिंग में हीट करनी होती है दस मिनेट अच्छा और दस मिनेट हीट करने के बाद में यह बलोड चला देने है और आपको यह मसीन को मैं चला के दिखा रहा हू चाहे इदर 12 इंच की और 10 इंच की कोई इसी भी तरी भी डाइचे बड़ी प्लेट भी निकाल सकते है तो तीन मशीन तो हमने देग लिए अब यह कूं सी मशीन है काफी बड़ी लग लिग लिए तर यह पेपर लग लग जाएगा आगे पैटर लग लग जाएगा आगे र 6 इंच से आप 14 इंच तक कोई शावी रोल का ट्रेंग कर सकते हो यह एटलस कंपनी के कडर है आगे पीछे इने जैतना करना चाहो उतना कर सकते हो तो सर अब कहा चलते हैं एक बाद फैक्ट्री विजिट कर लेते हैं देखते किस किस तरीके से अपनी मैनुफेक्ट्रिंग होती है आप आओ और फैक्ट्री पे देखो चलाना समझाना सिकाना हर कस्ट्यूमर को मैं तो यही कहूंगा कि एक बार मेरे पास आएं आके मशीन चलाना समझना सब कुछ करें फिर उसके बाद मशीन पर्चेज करें तो एक बद चलते हैं फैक्ट्री में तो देखते किस किस तरीके से रहने वाली है एक बार देख लेते किस किस तरीके से रहने वाली है आईये देखो मेरे पास में कई तरीके की मशीन तयार है एक तो यह शिंगल डाई मशीन है जो चैनल वाले लोहे में बनी हुई है तीन इन्स से चोद़े इंच तक आप आप इसमें कोई भी डाई चैंज कर सकते है और एक गंटे की प्रोडमिक्शन आपकी 1400 पीस आईगी एक गंटे में चोदा सो पीस बनके निगलने वाले इस मसीन में ठीक है और ये डबल डाई मशीन है डबल क्रेंक में एबी ड्यूटी पार्टिशन मशीन अच्छा जी इसमें अगर एक ही शाइट चलाना चाहोगे तो लेफ्ट या राइट एक बैल उतारने के साथ पूरा सेटप एक शाइट का बंद हो जाएगा अच्छा आईए मैं इससा मशीन को चला के दिखाता हूँ है हां जी एक साथ दो काम हो सकते है इसमें आप तोना प् कोई शी भी डाई चेंज कर सकते हो अच्छा जी एक गंटे की पोडेक्शन इसकी भी 1400 पीस होगी तो अब एक मशीन चला कर देख लेते है किस तरीके से रहने वाली है एक साइड में यह थाली बन रही है आपके 12 इंची अच्छा जी और एक साइड में यह 6 इंच दोना बन हाँ पने आप तरह दी जाए यह 1 गहलागी स्वागी और 2 टा मैं इस तरीके सेमिन ना यह थाली किके से ऐक दो अंटे में कितने पीस निगठे यह थाए यह थै। Calling और न गंटे में 30 हजार पीस तैयार हों एक गंटे में 3000 पीस है अच्छा, ठीक है, यह देख सकते हो इस तरीके से, फिनिशिंग प्रॉपर आने वाली यह थाली की देख लेते हैं, एक बार इस तरीके से रहने वाली यह देखो, और इसमें, यह डबल ट्रेंक है, अगर एक साइड बंद करना चाहोगे, एक साइड की बैल उतार दो, पूरा पास देखने को मिलेगा हमें, सर मैं मशीन मेनुफेक्चर खुद हूँ, हर चीज आपको क्वाइल्टी में मिलेगी, और आपको यह नहीं के मैं ट्रेडर्स हूँ, किसी और से खरीद के आपको दे रहा हूँ, मेरी मशीनों की वन यर गारेंटी रहेगी, पिलस टू यह वा पर चेक कर सकते हो, जो भी आपको पसंद आता उस तरीक से आप पर पच्छेश कर सकते हो, ठीक है, और बात करो, अगर कोई नहीं आपको जुड़ना चाहता हो, नहीं काम अपना शुरू करना चाहता हो, तो उसको कैसे सपोर्ट करोगे आप, मतलब एक होता है, कि अपने सामने चला के देखो, समझाओ, फिर उसके बाद आप मार को पर्चेश करो, जो भी मशीन लेनी है आपको, ठीक है, तो अपने पास स्टाइटिंग कितने से हो जाती है, अगर नॉर्मल की बात करो, सिंगल, दस अजार से स्टाइग है, सर मेरे पास में मशीन री, दस 12 इंच तक कोई इसी भी डाई चेंज कर सकते हो, ठीक है, इसका प्राइस कितना बताया फिर आपने, सर यह 55,000 रुपे की मशीन है, यह भी चैनल की, हैवी डूटी में होगी मशीन, अच्छा, हैवी डूटी में होगी 55,000 के रहने वाली है, वारंटी के साथ आपको मिलने व अच्छा, हैवी डूटी में बाकी पेमेंट कराना और मशीन रिषीव करके अपने घर रे जाना, मेरा कारीगर जाएगा, आपकी मशीन को चला के समझा के शिखा के आएगा, ठीक है, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही, देख सकते हो, मतलब क्वालिटी चीज आपको मिलन अच्छा, आपके हाथों से स्टॉल ना करा दे तो अच्छा, अब बात कर ले तो इस तरीके से प्लेट्स वागे, तो यह रोव मेटेरियल कहा से मिलेगा हमे, रोव मेटेरियल मेरे पास भी मिलेगा, और आपका जो भी कहीं मसीन जाती है, उसके नियर वाइज में हम अधर पेपर बाले का कॉन्टेक्ट नंबर भी देते हैं, जो भी आपके नेर बाई होगा, वो सर आपको बता देंगे कि कौन साफ के नेर बाई कहा पको प्लेट्स मिले वालीगे, प्लेट्स के बात करूँ अलग-अलग क्वालिटी में भी आपको यह पर प्रोवाइड हो जाए डबल डाइक जो कि अभी तैयार हो रही है इसमें डबल करेंक यह जोइंड गया है przypadल बोलते हैं इसे मतलब देख सकتे होiğ güne इस तरीके तरीकpend तरीके से पोhouнд पा Clay आठ इंची दोना है, आठ इंची प्लेट है, अच्छा यह अपने इंची रिंची रिंखल में, बना सकते हो आप, कोई भी डाई चैंज करके आप मशीन को अपने आप, यह यह है रिंगली का फ्रेम तयार हो रहा है, अच्छा, डबल डाई में, हां जी, इस इंगल डाई मश मशीन है चैनल के लोहे में बनी हुई है, हेवी डूटी में रहेगी, और ये मशीन में आप 3-14 इंच तक कोई भी डाइचेंज कर सकते हो, और आप रिंकल पिलेट भी बनाना चाहो, रिंकल इस तरीके से प्लेट बनाना चाहतो हो तो ये भी बन जाएगी है, ये सर्कल पेपर ये सप्लेट अवत में खाओ उसमा खりका, जैसे कि ये मैंने रख दिया, और मसीन चला दी और ये फिए बन बन गराता रहेगा, जैसे इस तरीके से डूना बन दाए आपने बन जाएगा, ऐसे बन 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 के आपने आप गरता रहेगा, немного डी ज़ չोर्चे तो हम आपकी शेवाव के लिए हाजिर हैं